बाबा कहते ना कि बच्चे कि मुझे याद करो, बहुत प्यार से मुझे याद करो, लेकिन मेहनत नहीं करो, मोहब्बत के झूले में झूलो। तो बाबा का कहने का अर्थ यह है कि बाबा को प्यार से याद करो माने बाबा से बिल्कुल एकदम जुड़े रहो। बाबा और मुझमें कोई अंतर ही नहीं, कोई दूरी नहीं, इतना जुड़े रहो बाबा से। तो जब बाबा को बहुत प्यार से याद करके बाबा की याद में समा जाएँगे, लव में लीन हो जाएँगे ना जब, तो क्या होगा? तो ये जो आत्मा है इसको माने आत्मा माने पुरुष है, इसको फिर मेहनत नहीं करनी पड़ेगी, क्योंकि अब वो बाबा के नज़दीक है, बाबा की गोद में है, तो बाबा जो कराएगा वही करेगी वो आत्मा, इसलिए फिर मेहनत नहीं लगेगी, बस बाबा की याद में, बाबा के प्यार में, मोहब्बत में झूलते रहो।
फिर बाबा कहते हैं कि साक्षी होकर देखो, अपने चौरासी जन्मों का जो पार्ट है ना, उसको साक्षी होके देखो। तो अब साक्षी होके कैसे देखें? तो बाबा ये भी कहते हैं कि तुम आत्मा बिंदी हो और सारा ड्रामा का जो है वो इस बिंदी में ही समाया हुआ है। तो अब ये बिंदी तो है आत्मा और उसके अंदर ही समाया हुआ है ड्रामा, और वो फिक्स है, वो चेंज नहीं हो सकता। सबका अपना अपना ड्रामा, सबकी अपनी अपनी स्क्रिप्ट है, वो चेंज नहीं हो सकती ना। सबके अपने अपने हिसाब कर्मों के सब जो इतने जन्म कर्म किए वो सब फिक्स है ना। सबने जो किया है उसको तो डिलीट नहीं कर सकते ना, वो तो नहीं मिटा सकते ना, तो वो फिक्स है। तो वो कर्म जो है वही ड्रामा है। तो ये आत्माएं हैं, ठीक है ना, ये आत्मा है और इस आत्मा के चारों ओर ऐसे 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 हमने चौरासी जन्म लिए और ये ड्रामा पूरा इसमें ऐसा फिक्स होता गया। हमने जो जो कर्म किए वो सब फिक्स होते गए। लेकिन ये आत्मा, ये ये आत्मा बिंदी एक जगह स्थिर है, लेकिन मन बुद्धि के द्वारा जब शरीर में हम आए तो मन बुद्धि के द्वारा जो कर्म किए वो ऐसे सब उसमें रिकॉर्डिंग हो गई, ठीक है ना। तो ये आत्मा जब परमधाम में होती है तो जैसे बाबा कहते हैं ना कि जब शरीर लेती है तो चैतन्य है, लेकिन जब परम धाम में है तो वहाँ पे तो बस खड़ी रहती है, एक जगह स्थिर रहती है, माने कि जड़ हो जाती है ना। मतलब वहाँ पे तो कोई कर्म नहीं होते ना, वहाँ तो स्थिर है।
जब शरीर लेती तब जड़ से चैतन्य हो जाती है। तो जब चैतन्य हुई तो उसने जो कर्म किए इतने जन्म तक उसकी सब रिकॉर्डिंग हो गई। तो अभी संगम युग में जब हमको ज्ञान मिलता है परमात्मा का, शिव बाबा का जब ज्ञान मिलता है तो बाबा हमें ये समझाते हैं कि बच्चे साक्षी भाव रखो, हर चीज़ को साक्षी होके देखो। तो आप साक्षी होके कैसे देखें? तो जब अपने को आत्मा समझते हैं तो हम जब अपने को आत्मा समझेंगे तो हमें ये पता होगा कि हम शरीर नहीं है। जब शरीर नहीं है तो माने हम मन बुद्धि भी नहीं है। ये जो रिकॉर्डिंग हुई है ये तो सब मन बुद्धि के द्वारा हुई है, है ना? तो इसका मतलब कि इन सब चीज़ों को, ये जो मन बुद्धि संस्कार है, इनको साक्षी होके हमें देखना है। तो आत्मा को ये सारी चीज़ें साक्षी होके देखना है, जो हमने कर्म किए हैं, जो ड्रामा है हमारा, है ना, जो हमारे रोल है, जो एक्ट है, वो सबको हमें साक्षी होके देखना है। अब जब संगम पर ये ज्ञान मिल जाता है कि हमको साक्षी होके देखना है, हम, हम इस सबसे मतलब उपराम हैं, इन सब चीज़ों का प्रभाव हम आत्मा पर नहीं पड़ता है। तो मैं आत्मा हूँ ये निश्चय करने से ही परमात्मा से बुद्धि जुड़ जाती है। लेकिन मैं शरीर हूँ जहाँ बोला तो फिर ये सारी चीज़ें जितने ये जो हिसाब किताब है, कर्म है, ड्रामा का जो भी है रोल पार्ट है, हमारा मन बुद्धि संस्कार जो है, वो सब हमें दिखने लगती है। जब हम अपनी स्थिति में स्थित हैं आत्मा बिंदी रूप में, तो फिर इस सारी चीज़ को हम ड्रामा को और इस सारे कर्म जो हमारे हैं जन्म जन्म के पाप पुण्य के, उन सबको हम साक्षी होकर देखते हैं। लेकिन साक्षी होकर जब हम देखते हैं तो तभी हम परमात्मा से बुद्धि, बाबा से बुद्धि को जोड़े भी रखते हैं ना। बाबा की गोद में समाये रहते, बाबा की याद में, लव में लीन रहते हैं, तब हम साक्षी होते हैं। और ये सब चीज़ को हम ड्रामा में जो जो हमने किया है चौरासी जन्म, वो सब पार्ट को हम जैसे जैसे हमारे सामने वो पार्ट आता जाता है, रील खुलती जाती है और हम उसको साक्षी होकर देखते हैं। होता है ना कि पाप सामने आ गया, फिर पुण्य सामने आ गया, अच्छे कर्म सामने आए, बुरे कर्म सामने आए, तो उस सबको साक्षी होके देखो। और अपने को जब आत्मा निश्चय करते हो तो आत्मा तो अपने गुणों में, जो सात गुण है, प्रेम, सुख, शांति, आनंद, शक्ति, पवित्रता, ज्ञान, उसमें टिकी रहती है। लेकिन जब इन सब चीज़ों में उलझती है, मन बुद्धि संस्कार विचारों में उलझती है, तो फिर बस शुरू हो जाता है क्या, देहभान। और देहभान जब शुरू होता है तो साक्षी भाव खत्म हो जाता है ना। फिर तो हम उसी ड्रामा में जो कुछ हमारा मन कर रहा है हम उसे ही अपना समझ लेते हैं, वही मैं हूँ, है ना। तो ये है मैं, आत्मा है मैं, और ये मन, बुद्धि, संस्कार और मेरे कर्म हैं, ये मेरा है, लेकिन मैं ये हूँ बिंदी आत्मा, है ना। तो ये ये बिंदी आत्मा इन सब चीज़ों को साक्षी होके देखे, इसका अभ्यास हमें करना होता है। फिर जब हम इस तरीके से अभ्यास करेंगे, अपने ऊपर बार बार ये अटेंशन देंगे और ये स्मृति में रखेंगे कि मैं आत्मा हूँ और ये जो कुछ भी पार्ट चल रहा है इसको मुझे साक्षी होके देखना है, बाबा की याद में कर्म करके इन सारी चीज़ों से हमें जो विकर्म हैं उन वो दोबारा नहीं करने हैं और विकर्मों से मुझे अपने आप को सुरक्षित रखना है ना, विकारों से अपने आप को बचा के रखना है। तो जब ये चीज़ अपने आप को जब मैं जान लूँगी तो फिर मैं दूसरे को भी देखूँगी तो उसको भी ऐसे ही जानूँगी कि वो एक आत्मा है और उसकी जो ये सब कर्म हैं वो रिकॉर्डिंग है उसके अंदर, उस आधार पे वो कर्म कर रही है, वो आत्मा है ना। लेकिन है तो वो आत्मा स्थिर, मतलब वो मन कर्म कर रहा है, आत्मा तो एक जगह स्थिर है, मन कर्म कर रहा है ये सब, इसलिए फिर आत्मा ये अनुभव कर पा कर रही होती है। लेकिन जब वो बाबा की याद में, बाबा की गोद में, बाब, बाबा के प्यार में समाई होगी तो फिर प्रेम स्वरूप है ना, बाबा तो प्रेम का सागर है, तो प्रेम स्वरूप होगी, तो फिर उसको दुख की फीलिंग नहीं होगी। जो भी कर्म आएंगे सामने उसको सिर्फ बाबा की याद में जो कर्म भोगना है उसको पास करेगी, जो भी पेपर आएंगे उसको पास करेगी और साक्षी भाव से उन सारे ड्रामा को वो देखेगी, है ना। जो हमने चौरासी जन्म कर्म किए हैं वो सब पार्ट के रूप में आते जाएंगे हमारे हिसाब किताब के रूप में, और हम उसको साक्षी होके देखेंगे और पार करते जाएंगे। बाबा की याद में रह के हम उसको पार करते जाएंगे। इसलिए बाबा कहते हैं कि बच्चे मेहनत नहीं करो, मोहब्बत के झूले में झूलो, मुझे याद करो और सारे हिसाब किताब क्लियर करो, है ना। तो तुम आत्मा साक्षी होकर जब ये पाठ देखोगे तो खुशी का पारा चढ़ा रहेगा। सच्चित आनंद, सत्य स्वरूप में टिके रहोगे तो आनंद की प्राप्ति होगी। ओम शांति।